तो हम लोग आज आप लोग को फिल क्या लेकिया हैं गैस करो इसको तो कुछ पाता ही नहीं होता है सेक्षन है जो यहां पर एसे बरोबर फिट हो जाते हैं तो अभी मैं यहां पर चेक करने वाली हूं थोड़ा सा पालनी डाल के आप यह देख सकते हैं क्योंकि इसकी सारी डीटेश भी मैं वीडियो में एंग में देने वाली हूं हालो गाइज वैकम बैक टू मैं चानल मॉंडी तो हम जो आज आपको को फिल क्या लेकिया रहे हैं गैस करो टीवी पाता है इसको तो कुछ पाता ही नहीं है साप्राइस होता है बोलना में रहे हां तो वही हम लोग टीखिंग बाक्स लेते आए या या इसे कुमेंटर फिल करते हैं मुझए यह ज़े यह बाला अलग ग्रीन कलर है यह ग्रीन है पर थोड़ा डिफरेंट कलर है तो हम अब इसका आण बोक्सिंग रिवीव करने नाद वर ये थोड़ा बड़ा स्टे ताझ कि एहां हम लोग क्या रख सकते हैं तो है रख सकते हैं रख सकते हैं दो सालेकर जाते हैं तो वर रोल करके रख सकते हैं कुछ जैम रॉल या ऐसा कुछ रखना है तो भी रख सकते हैं ऐसे बढ़े सेक्शन में तो बहुत की छोटों सा है क्यों पार है यह पीछे देख सकते हैं यह जो पीछे हैं यह इसके सेक्शन है जो यहां पर ऐसे बरोबर फिट हो जाते हैं तो थोड़ा में चेक करते हूं पानी डालते भी कैसा है यह मुझे पूंदी एक मिला है मैन्यूल मिला है छोटू सा मैन्यूल है इसको एक आप ध्यान रखेगा जबी ऐसे यूस कीज़ेगा प्लास्टिक वाले कोई भ किल था बाव जो है तको भाब दा वरणिस्माटे प्लास्टिक योड़ेगाने इस प्लास्टिक क्यों तो ज्सक्टे कोई विद्ध यहां पर बदा यहां पे यहां पर इसे पानी डाल रही हूं और तो इसे तो भी तोड़ा में चेक करूंगी एक आम आहिए अभी यह में धक्षण के हिसाब से ते पेरेल्ली करने वाली हूं एसे तोड़ा प्रेस करूंगी ताकि वो बरबर बंद हो जाए और अभी मैं इसको ऐसे शेक करने वाली होगी आप यह देख सकते हैं तो मेरे खाल से यह बहुत ही अच्छा है इंडर गाडन बिल्कुल भी पानी लीक नहीं हो रहा है आप देख सकते हैं मैंने तू तू फाइं मिल्स तक इसको ऐसे रखा है यूज यूर ब्रेन वेन यू लॉव लॉव देखी लॉव यह हमें थोड़ा इसे प्रेस करके फिर एसे लॉव करना है तो यह आप ऐसे देख सकते हैं कि पानी बिल्कुल भी मूब नहीं हो रहा है इसमें से वाव यह पानी नहीं डाला है तो वह पूरा ड्राई है यह हम लोग देख सकते हैं आपर और कितना सिली को रहा है तो यह बहुत ही अच्छा लिक्प्रूफ है और यह किंडर गार्डन के लिए बहुत ही अच्छा है यह तो राइज हमने यह चेक किया है कि यह लिक्प्रूफ है यह जो कंपार्टमेंट है उसमें कुछ भी लिक्विड मिक्स नहीं हो रहा है तो य अगर आपके छोटे बच्चे हैं घर में जूनियर केजी सीनियर केजी फर्थ स्तांडर्स सेकें स्तांडर्स बच्चे लोग के लिए भी बहुत ही अच्छा है काफी छोटा है लाइट वेट है अच्छा कॉलिटी का प्लास्टीक है पाग यह जरूर से यूज कीजिए अगर अच्छी कॉलिटी के चाहिए तो यह बहुत ही बैस है क्योंकि लीग प्रूफ है तो यह ज़रा भी कहीं भी सेक्शन में भी नहीं लिक्विड जा रहा है मैंने पूरा चेक्षिक किया है तो वीडियो का आप मेरा एम तक देखेगा क्योंकि इसकी सारी डिटेस भी मैं बन मत कीजे रखे थोड़ा सा फूट को थंडा होने दीजे और फिर उसका लिट बन कीजे ताकि ताकि जो यह प्लास्टिक रहता है वो मेर्ट ना हो जाए खरब ना हो जाए अपना लांग लास्टिंग रहे तो वह चीज मैं आपको खास बोलना चाहती हूं यह टीपिन के लिए तो यह आपको मेरा टीपिंबॉक्स का वीडियो पसंद आया की नहीं वह हमें चैनल को सब्सक्राइब को शायर किजिए कमें में बताएं कि यह वीडियो का सब्सक्राइब कर देंकि पार वाचिए कर दो कर दो प्ताइब कर दोब्सक्राइब कर दो यह मैं वीडियों सब्सक्राइब कर दो लिए। सब्सक्राइब क्रति अवाचिए आझे विल्स्टवीड